जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं Ajay Kumar Varanasi उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल nav shikshan पे स्वागत करता हूं। बच्चों आपकी काफ़ी क्वेरी आ रही है U P N M M S को लेकर, यानी कि राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा का रिजल्ट कब आएगा। तो देखिए, जो उम्मीद है बच्चों की लास्ट ईयर जो रिज़ल्ट है वो उन्नीस अप्रैल को आ गया था, ठीक है, नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल को आ गया था। तो सही बात है, अब सेशन आप आठ पास कर चुके हैं, अब आप नौ में जाने वाले हैं या चले गए हैं। तो काफ़ी बच्चे संशय में हैं कि हम करें क्या। जिनके बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर आ रहे हैं तो वो तो बच्चों मान के रखो कि एक देखिए दो तरह का रिज़ल्ट पिछली बार से बच्चों बन रहे हैं, ध्यान से पूरी बातें सुनिएगा, ठीक है। फिर जो नहीं समझ में आए तब आप ज़रूर यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में पूछिएगा बच्चों, ठीक है। देखिए, जो मुझे लग रहा था कि फर्स्ट वीक तक अप्रैल में रिज़ल्ट आ जाएगा, इसमें बच्चों काफ़ी ज़्यादा काम, थोड़ा सा रिज़ल्ट तो चेक हो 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 गया है, लेकिन कुछ टेक्निकल चीज़ें होती हैं जिसको देखना ज़रूरी होता है, ठीक है। इस वजह से ही बच्चों डिले हो रहा है। और आपको पता है कि इस बार पिछली बार से भी रिकॉर्ड संख्या में बच्चों ने फॉर्म भरे तथा परीक्षाएं दी, ठीक है। तो एक भी रिज़ल्ट देखिए गड़बड़ नहीं होना चाहिए। एक कई बार रीवैल्यूएशन, रीचेकिंग होती है और वापस से बच्चों को भी चेक किया जाता है, तो काफ़ी इसमें टेक्निकल इशूज़ होते हैं बच्चों। और जो सबसे बड़ी बात है आपको बताना चाहूँगा कि जो बच्चे परेशान हैं एडमिशन के लिए, ठीक है, वो इसलिए परेशान हैं कि आखिर वो एडमिशन कहाँ लें। पिछली बार आपने देखा होगा बच्चों कि दो तरह कई बच्चे हम लिख रहे थे, सर हम तो पास हो गए हैं, हम तो पास हो गए हैं, लेकिन हमारा सिलेक्शन नहीं हुआ। और मैं कई बार बता रहा था बच्चों, आप कई बच्चे समझ नहीं पाए, अभी से आप समझ लीजिए, ठीक है। पास का मतलब है, अगर मैं जनरल ओ बी सी की बात करूं और एस सी एस टी वाले बच्चे की उनसठ तक है, तो बहत्तर के ऊपर अगर आ रहा है, बहत्तर आ रहा है, तब आप पास में आ गए, आप मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा, ठीक है। आंसर की आ चुकी है, आपको पता है, आपने मिला लिया। तो जिन भी बच्चों के अगर इनसे नंबर कम है तो आप ये मान के चलिए सिलेक्शन होना नहीं है, ठीक है। और आप कहीं पे भी जहाँ पे भी चाहिए एडमिशन ले सकते हैं। अब जो बच्चे बच रहे हैं जिनका एक सौ अस्सी में से बहत्तर सवाल सही थे, अब वो संशय में है, हम तो पास हो रहे हैं, क्या हमारा मेरिट लिस्ट में आ पाएगा। पिछली बार बच्चों कई ज़िलों में अलग अलग ज़िले का, और एक चीज़ बताना चाहेंगे, जब रिज़ल्ट आएगा तो सभी पचहत्तर ज़िलों के आते हैं, तो हर एक ज़िले की अब कट ऑफ बन रही है। जैसे बनारस की कट ऑफ अलग बनी थी, जो बच्चे पिछली बार का रिज़ल्ट देखेंगे दो हज़ार तेईस का तो उनको समझ में आ जाएगा कि हुआ क्या था, ठीक है। कई बच्चे पास हुए, लेकिन अब जैसे मान लीजिए वाराणसी है, पास हुए बच्चे एक हज़ार, परीक्षा दिए लगभग चार हज़ार, चार हज़ार बच्चे परीक्षा दिए हैं, एक हज़ार बच्चे पास हुए। मैं आप अपने ज़िले में भी रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ सीट कितनी है, केवल दो सौ उनसठ है।
तो भाई जो ज़्यादा नंबर लाएगा वही ना सेलेक्ट होगा, ठीक है। तो ये कोई बच्चा पूछ रहा है सर हमारे पचहत्तर सवाल सही हैं, मैं सेलेक्ट होऊंगा कि नहीं होऊंगा, तो मैंने कट ऑफ वीडियो बनाया हुआ है, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। अब ये कहूँगा कि जैसे इतना दिन इंतज़ार कीजिए, ठीक है, थोड़ा और इंतज़ार कीजिए। जो सबसे ज़रूरी पॉइंट है, आप देखते होंगे मैं एन एस पी पोर्टल पे कैसे अप्लाई करें, ये सभी वीडियोस बीच बीच में बनाया हूँ। तो आप जो बच्चे पास होंगे उनको एन एस पी पोर्टल पर अप्लाई करना है, इतनी जल्दी नहीं। जो पिछले साल बच्चे पास किए हैं अब उनके खाते में पैसे आ गए हैं। अब जब आप पास करेंगे तब आपको एन एस पी पोर्टल पे अप्लाई करना होगा। तो समय समय पे वीडियोस बनते रहते हैं, उसको देखते रहिएगा। आपके पैसे मार्च दो हज़ार पच्चीस में आपके खाते में पूरे बारह हज़ार रुपये आएंगे जो बच्चे पास कर रहे हैं। और उससे भी ज़रूरी बात, जो बच्चे क्या करते हैं कि बच्चों को पता होता नहीं, एडमिशन किसी भी स्कूल में जाकर ले ले रहे हैं। तो ये ध्यान रखिएगा बच्चों, अगर आप सरकारी गवर्नमेंट, ठीक है, और सहायता प्राप्त एडेड एडेड विद्यालय, तो यहाँ ध्यान रखिएगा मान्यता प्राप्त नहीं है। अगर आप मान्यता प्राप्त स्कूल में केवल लेते हैं तब आपको छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी। आपको नौ अपना जहाँ पढ़ना है, तो अगर आपके अच्छे नंबर आ रहे हैं, ठीक है, तो आप सरकारी में ही अगर नाम लिखाइए अभी, ठीक है, और या तो सहायता प्राप्त जो विद्यालय हैं, एडेड विद्यालय हैं वहाँ। अब आप कई बच्चे पूछेंगे सर कैसे पता चलेगा, भाई पापा मम्मी को भेजिए, उनके साथ जाइए और पूछ लीजिए कि सर ये सहायता प्राप्त है कि मान्यता प्राप्त है, तो खुद ही पता चल जाएगा। सरकारी तो आपको ऐसे ही पता चल जाएगा, राजकीय विद्यालय या कुछ ना कुछ लिखा रहता है इस पर, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि आपको एडमिशन कहाँ लेना है। और ऐसे ही बच्चों जितने भी सरकारी स्कूल हैं उनमें बेहतरीन पढ़ाई हो रही है। मैं तो कहूँगा आप सरकारी में ही पढ़िए, किताबें और सब कुछ आपको आसानी से कम चीज़ कम चीज़ों कम रेट पे फ्री में उपलब्ध हैं, ठीक है। तो आप साइड बुक्स भी ले सकते हैं जो बच्चे एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हैं। तो आप लोग तैयारी अभी से मतलब जो आगे नाइन्थ की स्टार्ट करिए, क्योंकि रिज़ल्ट इंतज़ार करेंगे फिर कई चीज़ें आएंगी, तो आप पढ़ाई अपनी जारी रखिए, ये उसको समय को बच्चों नुकसान मत कीजिए, ठीक है। तब क्लियर हो गया। अब देखिए रिज़ल्ट kab aaega, तो बच्चों जो रिज़ल्ट है आपका हर हाल में जो मुझे लग रहा है अगले सप्ताह में आ जाना चाहिए, ठीक है। तो जिन भी बच्चों का पहले तो सिलेक्शन होने जा रहा है उनको पहले पहले बहुत बहुत बधाई होगी, और बधाई के संदेश आप ज़रूर वीडियो के रूप में मुझे दीजिएगा, ठीक है। और अलग से कुछ भी मेरे जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर मत भेजिएगा, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियोस बनाइए। देखिए मैं बच्चों के वीडियोस अभी नवोदय विद्यालय जिन्होंने निकाला, जिन्होंने विद्या ज्ञान स्कूल निकाला, या जो अटल आवासीय, ये अटल आवासीय का भी मैंने वीडियोस डाले, आश्रम पद्धति के भी मैं वीडियोस डाल रहा हूँ। तो आप लगातार देख रहे हैं कि बच्चों का चयन कहीं ना कहीं होता जा रहा है। तो आ, इसकी भी जागरूकता नहीं थी, इस एग्ज़ाम जो राष्ट्रीय आय की है एन एम एम एस की भी जागरूकता नहीं थी। आप वीडियोस बना के भेजिए, आपने तैयारी कैसे की, सहायता कहाँ से प्राप्त हुई, मुझ मुझसे आपको क्या प्राप्त हुआ, तो जो जो टीचर स्कूल के टीचर ने आपकी क्या मदद की, आप सबका बताते हुए वीडियो भेज सकते हैं बच्चों।
इससे और इस परीक्षा के प्रति जागरूकता आएगी, ठीक है। और आपके जितने नंबर आए आप उसको भी बताइएगा। कई बच्चों के मैं जान रहा हूँ बहुत अच्छे नंबर आ रहे हैं, किसी के एक सौ चालीस, एक सौ पचास तक सही हैं, ठीक है। तो अच्छे नंबर आ रहे हैं तो आप एक वीडियो ज़रूर बना के भेजिएगा ताकि एक जागरूकता आ सके बच्चों, ठीक है। तो अभी क्योंकि आपके इतने ज़्यादा मैसेज आ रहे थे तो इस वजह से ये वीडियो मुझे बनाना पड़ रहा है, ठीक है। एक आध दो दिन डिले से कोई नहीं, रिज़ल्ट आप मान के चलिए कि रिज़ल्ट आ रहा है, जो बच्चे पास हो रहे हैं उनको इंतज़ार करना है और आपको सरकारी या सहायता प्राप्त स्कूल में ही एडमिशन कराना है, ये चीज़ एकदम दिमाग में रखिएगा। कई बच्चे बाद में मुझे मैसेज किए कि सर मैं गलती से प्राइवेट में करा लिया, मैं क्या करूँ। तो ये देखिए एकदम ध्यान में अभी से रखिएगा कि आपको सरकारी या सहायता प्राप्त स्कूल में ही नाम लिखवाना है, ठीक है बच्चों। अब जब रिज़ल्ट आएगा तब मैं आपसे लाइव मिलूँगा, आपकी बातें भी सुनूंगा, ठीक है। Thank you, thank you very much.